हेलो एवरीवन, सभी का स्वागत है लर्न एंड फन ह्यूमैनिटीज की इस क्लास में। बच्चों, मेरा नाम है उज्ज्वला और आज के क्लास में हम लोग लेकर आ गए हैं पॉलिटिकल थ्योरी का एक ब्रांड न्यू चैप्टर जिसका नाम है Citizenship और जिसका मतलब होता है नागरिकता। सो बच्चों, हम लोगों की जब भी हम Citizenship शब्द की बात करते हैं तो इसका मतलब होता है नागरिकता, अभी बोला मैंने। लेकिन आप लोग एक चीज सोचिए कि आप लोग इंडिया के क्या हो, आप बोलते हो कि हम इंडिया के सिटीजन, सिटीजन्स हैं, हमारे पास इंडिया की Citizenship है, भारत की नागरिकता है, भारत के हम लोग नागरिक हैं, ठीक है। So we have a political identity which is a collective political identity that we all have and which is common amongst us. आपके पास भी उतनी ही Citizenship है जितनी मेरे पास है, मेरे पास भी उतनी ही है जितनी मेरे पड़ोसी के पास है, है ना। लेकिन बच्चों, ये जो Citizenship का कॉन्सेप्ट होता है, इसका ये मतलब नहीं है कि अगर कोई भी इंडियन बाउंड्री में एंटर कर जाएगा तो उसको Citizenship दे देंगे, आओ ये लो पकड़ो, ठीक है, ऐसा नहीं होता है। तो आप लोग देखते हो बहुत सारे इंडियंस जो है दूसरी कंट्रीज में जाते हैं, बहुत टाइम तक वहाँ पे रहते हैं, काम करते हैं, मेहनत करते हैं, एंड then अल्टीमेटली उनको जो है वहाँ की उस कंट्री की Citizenship मिलती है। So there is like a lot of effort that people put in. मतलब कुछ कंट्रीज की Citizenship इजी होती है एक्वायर करने को, कुछ कंट्रीज की बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट होती है, कुछ कंट्रीज की काफ़ी लंबा समय लग जाता है वहाँ की Citizenship लेने के लिए। सो, ऐसा क्या मिलता है भाई Citizenship में, हमें तो नहीं पता क्या स्पेशल चीज़ होती है Citizenship होने से। So let us look at that, alright. देखिए, citizenship has been defined as the full and equal membership of a political community. बच्चों, आप लोग इंडिया के सिटीजन्स हो, दैट मीन्स आपको भारत सरकार जो है प्रोटेक्ट करती है, भारत सरकार द्वारा आपको कुछ ना कुछ हम बोल सकते हैं फायदे मिलते हैं इंडिया में रहने के, इंडियन सिटीजन होने के, राइट। आपके जो, अ, बच्चे हो, होंगे या फिर आप जो खुद हो, गवर्नमेंट स्कूल्स में आपको जो है फ्री स्कूलिंग मिलेगी प्राइमरी लेवल तक, आपको, अ, जो है गवर्नमेंट फैसिलिटीज मिलेंगी। उसी के साथ साथ there are lot of things that citizens get and on an equal basis, ठीक है। इक्वल बेसिस पे हमको जो है चीज़ें बहुत सारी मिलती हैं एंड पॉलिटिकल रूप में बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं, जैसे कि everyone who is above the age of 18 years has the right to vote, has the right to contest the elections, has the right to hold political office. So ये सारे के सारे राइट्स किसको मिलेंगे? क्या कोई अमेरिकन या कोई, अ, जो है यूरोप का इंसान इंडिया में आ जाएगा, क्या उसको ये सारे राइट्स मिल जाएंगे? That won't happen. ये जो सारे राइट्स हैं ये सिर्फ और सिर्फ मिलेंगे इंडियन सिटीजन्स को जो इंडिया का हिस्सा है, जिनके पास इंडिया की full and equal membership है। तो याद रखिएगा कि Citizenship को डिफाइन करा जाता है फुल और equal membership of a political community. ठीक है बच्चों, मेंबरशिप ली है आप लोगों ने इस क्लब की, जिस क्लब का नाम है इंडिया। इंडिया के पॉलिटिकल, मतलब हम सबकी जो पॉलिटिकल आइडेंटिटी है, हमारी जो एक पॉलिटिकल पहचान है कि हम एक भारतीय नागरिक हैं, तो बच्चों वो जो पॉलिटिकल आइडेंटिटी है दैट इज Citizenship.
This political identity is known as citizenship. In the contemporary world, the states provide a collective political identity to their members as well as certain rights. Contemporary world यानी कि आज के टाइम पे स्टेट्स जो हैं बच्चों एक कलेक्टिव पॉलिटिकल आइडेंटिटी प्रोवाइड करते हैं अपने मेंबर्स को, और इस पॉलिटिकल आइडेंटिटी के साथ साथ आप लोगों को मिलती हैं कुछ राइट्स, यानी कि आप लोगों को मिलते हैं कुछ अधिकार। ठीक है, so you get a collective political identity and with that you get certain rights, with that you get कुछ अधिकार। Therefore we think of ourselves as Indians or Japanese or Germans depending on the state to which we belong. तो हम लोग अपने आप को इंडियन, जापानीज, जर्मन क्या कब बुलाएंगे? हम नहीं बुलाएंगे, और हम इंडियन भी हैं, हम जापानीज नहीं हो सकते ना उसके साथ साथ, तो हम इंडियन हैं सिर्फ। ठीक है, तो हम अपने आप को जो है बच्चों जब बुलाते हैं कि we all are Indians, why are we calling ourselves Indians? Because we are a part of a single country which is India and we have, हम बेसिकली अपने आप को इंडियन इस वजह से बोल रहे हैं क्योंकि हम सबकी एक कलेक्टिव पॉलिटिकल आइडेंटिटी है, हम सबके पास इंडिया की Citizenship है, that is the reason we are able to call ourselves ourselves Indians. और वैसे ही जिनके पास जापान की Citizenship होगी वो जापानीज, जिनके पास जर्मनी की Citizenship होगी वो जर्मन्स। ठीक है, so citizens expect certain rights from their state as well as help and protection wherever they may travel. Citizens बच्चों, अब आप सिटीजन हो, आपके पास एक देश की मेंबरशिप है, you are a part of a nation, that means आपको उस देश का हिस्सा होने की वजह से कुछ ना कुछ फायदा तो मिलेगा। तो हम अपनी गवर्नमेंट, अपनी कंट्री से, अपने स्टेट से एक्सपेक्ट करते हैं कुछ अधिकार as well as help and protection wherever we may travel. बच्चों आप लोग ये चीज देखिए, कभी-कभी क्या होता है, जैसे कुछ इंडियंस कहीं फंस गए किसी दूसरी कंट्री में, अटैक हो गया, खुदा ना खास्ता कोई इमरजेंसी आ जाए, तो उस टाइम पे वो जो इंडियंस हैं उनको ना तब दूसरी कंट्री से प्रोटेक्शन की उम्मीद नहीं रहेगी, उनको ये रहेगा कि हमको यहाँ से हमारी सरकार, हमारा देश आके रेस्क्यू करे, है कि नहीं? सो, जब आपने देखा होगा इवैक्यूएशन प्रोसेस कंडक्ट किया जाता है कि इंडिया जो है अपने इंडियन सिटीजन्स को अफगानिस्तान से छुड़ा के ला रहा है, हेलीकॉप्टर्स प्लेन्स में बिठाकर, तो बच्चों वो क्या है, इवैक्यूएशन प्रोसेस है, क्योंकि हमारी गवर्नमेंट की एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो उसका जो सिटीजन है, चाहे वो दुनिया के किसी भी कोने में हो, वहां पर जाकर भी उसको प्रोटेक्ट करेगा, हमारा देश हमारे सिटीजन को प्रोटेक्ट करेगा, right? So we can expect certain rights from them and protection from them. कोई तो होना चाहिए ना प्रोटेक्ट करने के लिए, that is the thing. In most democratic countries today, they would include some political rights like the right to vote, civil rights like the freedom of speech or belief, and some socio-economic rights which could include the right to a minimum wage or the right to education.
So being citizens of a country, हमने देखा है हम दो चीजें एक्सपेक्ट करते हैं। First one are some rights, second one is the protection. देश का प्रोटेक्शन मिलना चाहिए और कुछ अधिकार मिलने चाहिए। कैसे टाइप के अधिकारों की बात हो रही है, अधिकार को देख लीजिए। तो मोस्ट जो लोकतांत्रिक देश होते हैं बच्चों, वहां पर जो अधिकार एक सिटीजन को मिलते हैं उसके अंदर आता है सबसे पहला अधिकार which is the right to vote, यानी कि मत देने का अधिकार। दूसरी चीज जो यहाँ पे काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो है कुछ सिविल राइट्स, जैसे कि फ्रीडम ऑफ स्पीच और बिलीफ। ठीक है बच्चों, आप जो भी मानना चाहो, जैसे भी अपने, अ, जो ख्याल है उनको व्यक्त करना चाहो, एक्सप्रेस करना चाहो, तो freedom to, freedom of speech, freedom of expression, freedom of belief, all of these rights, ठीक है, तो ये भी होने चाहिए। साथ ही में कुछ सोशियो इकोनॉमिक राइट्स भी होने चाहिए। सोशियो इकोनॉमिक राइट्स का क्या मतलब है? कुछ सामाजिक आर्थिक अधिकार जिसके अंदर right to a minimum wage, right to education, all of these things should be included. Alright, so socio economic rights and we also see right to minimum wage, ठीक है, राइट टू एजुकेशन, ये सारी की सारी चीजें इंक्लूडेड होनी चाहिए हमारे Citizenship अगर है हमारे पास तो उस देश को हमें ये सारे के सारे अधिकार प्रोवाइड करने ही चाहिए। Okay, equality of rights and status is one of the basic rights of citizenship. Each of the rights now enjoyed by citizens has been won after the struggle. Each of these rights now enjoyed by, अच्छा दो बारी लिखा हुआ है। Many European countries experienced such struggles, some of them violent, like the French Revolution of 1789. In the colonies of Asia and Africa, demands for equal citizenship formed part of their struggle for independence from colonial rules. बच्चों देखिए, बात हो रही है equality of rights and of status. जब आप अधिकार में समानता की बात करते हो और समाज के अंदर आप ये बोलते हो कि सबका एक इक्वल स्टेटस होना चाहिए, तो ये एक बेसिक राइट है Citizenship का। If you are a citizen of a country, that means कि आप सब जो है आपके पास एक full equal membership है, आप सब जो है हमारे देश के और सरकार के आगे और कानून के आगे बिल्कुल बराबर हो। तो you should have an equality before the law, no one is above the law, no one is below, मतलब सब एक बराबर व्यक्ति हैं, ठीक है, सबका दर्जा जो है देश के लिए वो बराबर का है और सबके पास एक समान अधिकार जो है वो मौजूद है। ओके, जैसे हम फंडामेंटल राइट्स की बात करते हैं बच्चों, तो वो ऐसा थोड़ी होता है कि फंडामेंटल राइट्स एक इंसान के पास ज्यादा होती है, एक इंसान के पास कम होती है। सब नागरिकों के पास इक्वल फंडामेंटल राइट्स है और हर किसी के पास एक, सब एक इक्वल स्टेटस, इक्वालिटी जो है स्टेटस की एंजॉय कर रहे हैं। इवन द प्राइम मिनिस्टर और द प्रेसिडेंट और the richest man in the country, वो सब बच्चों कानून के नीचे आते हैं और उनका दर्जा भी कानून में वही है जो कि गरीब से गरीब इंसान का है, मतलब एवरीवन इज इक्वल। ओके, साथ ही में हर जो अधिकार होता है वो सिटीजन्स द्वारा जो एंजॉय किया जाता है उसको संघर्ष के बाद जीता गया है। It has been won after struggle. ठीक है, मेनी यूरोपियन कंट्रीज, बहुत सारी यूरोपियन देश हैं जहां पे ऐसा संघर्ष भी चले हैं। कुछ वायलेंट स्ट्रगल्स थे, यानी कि जहां पे काफी हिंसा हुई थी, जैसे कि फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ था 1789 का, वो काफी हिंसक संघर्ष था। उसी के साथ साथ बच्चों एशिया और अफ्रीका की जो कॉलोनीज थी, यानी कि हम लोग कॉलोनी का हिस्सा थे ना एशिया के अंदर, राइट, तो we were a colony of the Britishers. तो इन कॉलोनीज के अंदर जो एशिया और अफ्रीका में जो फॉरेन पावर्स ने आकर इंपीरियलिस्ट, इंपीरियलिज्म के तहत बहुत सारी कॉलोनीज बहुत सारी जगहों पे रूल कर रखा था, कब्जा कर रखा था। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि उस टाइम के दौरान बच्चों हम सबके अंदर एक फीलिंग आती है। कौन सी फीलिंग आती है? नेशनलिज्म की। और उस नेशनलिज्म की फीलिंग पर हम लोग लड़ते हैं, स्ट्रगल करते हैं, हमको आज़ादी चाहिए होती है। बच्चों क्यों चाहते थे हम ये आज़ादी? बिकॉज हम चाहते थे कि सारे लोग जो हैं उनको इक्वल ट्रीटमेंट मिल सके, वो भी एक ऐसी जगह पर, एक ऐसे देश पर जहां सब बराबर हो। ठीक है, तो डिमांड्स जो है इक्वल Citizenship की की जाती हैं, जो कि स्ट्रगल का हिस्सा होता है जब हम आज़ादी पा रहे होते हैं colonial rulers. Alright, I hope this thing is pretty much clear to you. Okay, ये कौन है? सभी इनको जानते हैं बच्चों, ये हैं हमारे नेल्सन मंडेला जी। और जब हम नेल्सन मंडेला जी की बात कर रहे हैं और आपको झंडा दिखा रहे हैं, दैट मीन जाहिर सी बात है कि हम कुछ साउथ अफ्रीकन स्ट्रगल की बात कर रहे हैं। साउथ अफ्रीका में स्ट्रगल क्यों हुआ था? बिकॉज आप लोगों को याद होगा, हमने पढ़ रखा है इस चीज के बारे में, रेसिस्ट रेजीम चलती थी साउथ अफ्रीका के अंदर, जहां पे the white Europeans were a part of the government and they kind of discriminated the other people, है ना, वो जो है भेदभाव करते थे ब्लैक्स के अगेंस्ट, कलर्ड लोगों के against. They used to believe that their race, which is the white race, is the superior race और बाकी सारी रेसेस इंफीरियर रेसेस हैं। उसी के तहत यहाँ पर सेग्रीगेशन पॉलिसीज को प्रैक्टिस किया जाता था। अपार्थीड वाज द सिस्टम जहाँ पे सरकार ने खुद ऐसी पॉलिसीज बना रखी थी जिसके तहत ब्लैक्स और कलर्ड लोगों के खिलाफ जो है भेदभाव किया जाता था, जो कि गवर्नमेंट को ये भेदभाव करने से अलाउ किया करती थी। सेग्रीगेशन होता था हर जगह का, हर जगह को जो है अलग थलग कर दिया गया था, ब्लैक्स के लिए अलग, व्हाइट्स के लिए अलग। सो ये सारी की सारी चीजें तो ऑलरेडी यहाँ पे चलती थी। तो साउथ अफ्रीका के अंदर हम देखते हैं कि the black African population had to undertake a very long struggle against the ruling white minority for equal citizenship. बच्चों आप लोगों को लग रहा है कि Citizenship के अधिकार ऐसे ही मिल जाते हैं। अभी हमने देखा कि हर जगह बहुत सिंपल नहीं है, इन अधिकारों को लेने के लिए काफी संघर्ष किया गया है, कहीं पे नॉन वायलेंट, कहीं पे वायलेंट। साउथ अफ्रीका के अंदर भी ब्लैक अफ्रीकन पॉपुलेशन को एक बहुत बड़ा, बहुत लंबा संघर्ष करना पड़ रहा था रूलिंग व्हाइट पॉपुलेशन के खिलाफ, ताकि इनको इक्वल Citizenship और Equal Membership अपने देश के अंदर मिल सके।
This particularly continued until the early 1990s, and however citizenship is more than the relationship between states and their members. ये चीज जो है कंटिन्यू होती है till the early 1990s और Citizenship जो है is more than the relationship between the states and their members. अच्छा बच्चों, अब आपको एक चीज याद होगी, साउथ अफ्रीका के अंदर जब स्ट्रगल किया जा रहा था तो वी सॉ, जब हमने बहुत पहले क्लासेस में पढ़ा है, देयर वाज अ पार्टी, है ना, एक पार्टी थी which was an umbrella organisation जिसने काफी सारे लोग जो स्ट्रगल करना चाहते थे उन सबको अपने फोल्ड में लिया था, लिया था। तो आप लोग जो है जल्दी से कमेंट्स में लिखकर मुझे बताइए कि which was that party that I am talking about here. Full form भी लिखना, उसके इनिशियल्स जो है शॉर्ट फॉर्म में भी उसका नाम लिख देना, ठीक है। So it was the umbrella organisation that was actually carrying on the struggle against the apartheid regime, against the white European government, क्योंकि ये लोग एक इक्वल Citizenship मानना, इक्वल Citizenship चाहते थे अपने देश में। लेकिन बच्चों Citizenship वहीं तक सीमित नहीं है। It is not just the relationship between states and their members. ये सिर्फ जो है एक देश और उसके लोगों के बीच में एक संबंध की बात नहीं करता है, बल्कि it is also about citizen to citizen relations and involve certain obligations of the citizens to each other and to the society. बच्चों ये सिर्फ सिटीजन और स्टेट के बीच में एक संबंध नहीं है, बल्कि नागरिकों के आपस में भी एक संबंध को दर्शाता है। सिटीजन टू सिटीजन एक रिलेशनशिप के बारे में भी Citizenship बात करती है। It involves certain obligations of citizens to each other and to the society. हर सिटीजन का दूसरे सिटीजन के प्रति भी तो कुछ ना कुछ ऑब्लिगेशन है। ऑब्लिगेशन का मतलब समझते हो, कर्तव्य समझ लो, ठीक है, कि you are obliged to do something for the other people as well. मतलब कि बच्चों देखिए, अगर आप बोल रहे हो कि Citizenship आपके पास है तो सिर्फ आपके पास थोड़ी Citizenship है, आपके आसपास आपके पूरे परिवार के लोगों के पास भी उतनी ही Citizenship है जितनी आपके पास है, आपके आस पड़ोसियों के पास भी उतनी ही Citizenship है, आपके दोस्तों के पास भी उतनी ही Citizenship है, आप जो स्ट्रेंजर्स हैं उनके पास भी उतनी ही है जो इंडिया के सिटीजन्स हैं, राइट। अब आप अकेले तो नहीं बोलोगे कि भाई मेरे पास तो Citizenship है, मेरे पास तो राइट है, तो मैं अपने राइट को किसी भी तरीके से एक्सरसाइज कर सकता हूं। दैट यू कैन नॉट डू. आप अपने राइट को जिस मर्जी तरीके से आप चाहते हो आप एक्सरसाइज उसको नहीं कर सकते। You have to keep in mind the fact that जितनी Citizenship आपके पास है उतनी ही Citizenship दूसरे के पास है। दैट मीन्स जितने राइट्स आपके पास हैं उतने ही राइट्स दूसरे के पास हैं। तो आप अपनी छत पे जाकर लाउड स्पीकर पर गाने चला दोगे रात के 3 बजे, तो आप बोलोगे कि मेरे पास तो Citizenship है, मैं कुछ भी कर सकता हूं। आप नहीं कर सकते, क्योंकि उससे आप दूसरे व्यक्ति की Citizenship को और उसके राइट्स को हैम्पर कर रहे हो। तो आपके, आपका भी बच्चों एक कर्तव्य बनता है, एक ऑब्लिगेशन बनती है कि आप राइट्स अपने वहीं तक ही इंजॉय करो जहां तक दूसरे के राइट्स को आप इन्फ्रिंज नहीं कर रहे हो, जहां तक दूसरे के राइट्स को आप लोग खराब नहीं कर रहे हो, ठीक है। So you can enjoy your rights only till the point that you are not interfering into the other person's life or interfering or violating someone else's right. All right, तो वहीं तक you can exercise your right. Full and equal membership, सबके पास फुल और Equal Membership है Citizenship के तहत। One of the rights granted to the citizens in our country and in many others is the freedom of movement. बच्चों एक राइट जो कि हमारे सिटीजन्स uh, के पास भी है और बहुत से अलग-अलग कंट्रीज में भी सिटीजन्स के पास होता है, वो ये है आजादी, मूवमेंट की आजादी। मैम देखो घूमने की तो आजादी है पर घूम नहीं पाते हम लोग, ये सही बात है। देखिए, this right is of particular importance for the workers. Labor tends to migrate in search of jobs when opportunities are not available near their homes. Some people may even travel outside the country in search of jobs. However, often resistance builds up among the local people against so many jobs going to people from outside the area, sometimes at lower wages, and resistance could even take the form of organized violence against the outsiders. बिल्कुल सही बात है, आपके पास एक Citizenship राइट है which is the freedom of movement. बच्चों ये राइट पर्टिकुलरली जो है बढ़िया रहता है वर्कर्स के लिए। आपने देखा है कि बहुत सारे वर्कर्स जैसे कुछ रिमोट एरियाज हैं, दूर दराज के इलाके हैं, वहां से जो है माइग्रेट करके शिफ्ट हो जाते हैं दूसरे इलाकों में, शहर वहर में आ जाते हैं काम करने के लिए। उसी के साथ साथ हमने देखा है कि बहुत, बहुत लोग गांव से शहर में आते हैं काम ढूंढने के लिए। तो वर्कर्स के लिए तो it's a very nice thing कि they have the freedom of movement. और जब उन जिस जगह पे वो रहते हैं वहां पे अवसर मौजूद नहीं है काम करने का, तो वो किसी दूसरी जगह में काम को ढूंढने के लिए आते हैं और मूवमेंट उनकी देखी जाती है। कुछ लोग अब बच्चों देश छोड़ के दूसरी जगह भी जाते हैं, जैसे बहुत सारे आपने देखा होगा बच्चे होते हैं, बहुत बड़े भी ऐसे लोग होते हैं जो काम कर रहे होते हैं अपनी जॉब्स ढूंढने के लिए, पढ़ने लिखने के लिए दूसरी कंट्रीज में जाते हैं। लेकिन एक रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस का मतलब है कि एक ऑपोजिशन बिल्ड होता है अगर आपके देश में बाहर से दूसरे लोग आकर नौकरी ले जाते हैं तो, ठीक है। So this resistance builds up among the local people against so many jobs going to the people from outside the area, sometimes at lower wages. बच्चों अमेरिका के अंदर इंडियंस बहुत सारे पहुंच गए और वो जो है जॉब्स लेने लग गए वहां पे। सो अमेरिकन्स विल रेजिस्ट इट, क्योंकि वो कहेंगे कि हम अपने देश में इतनी पढ़-, पढ़ाई कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, हम जॉब लें इससे पहले दूसरे आके बाहर के देश से आके लोग जो हमारी कंट्री की जॉब्स जनरेट हो रही हैं उस पर कब्जा कर रहे हैं, उस पर हथिया रहे हैं। सो इससे जो है एक रेजिस्टेंस बिल्डअप होती है टुवर्ड्स द आउटसाइडर्स। और ये रेजिस्टेंस जो है बच्चों, it can also take the form of violence. ये रेजिस्टेंस, ये ऑपोजिशन जो है हिंसा में परिवर्तित भी हो सकता है। ऐसा भी हो सकता है कि people start opposing violently against the other people who are coming from outside. तो यहाँ पर जो इमिग्रेंट्स होते हैं, आपने शब्द सुना होगा दो शब्द होते हैं, एमिग्रेंट और इमिग्रेंट। एमिग्रेंट वो इंसान होता है जो एक देश छोड़ के दूसरे देश जा रहा है, मतलब जो एक हमारी कंट्री से बाहर जा रहा है, और इमिग्रेंट हमारे लिए हो जाएगा जो हमारी कंट्री में प्रवेश कर रहा है। ठीक है, सो बच्चों यहाँ पर वही बात है कि if you are leaving a country then you are an emigrant, emigrant and if you are entering a country you are an immigrant. तो बहुत सारे जो इमिग्रेंट्स होते हैं, जैसे इंडिया के बहुत सारे लोग कनाडा पहुँच गए सपोज, अब बच्चों वहाँ के लिए इमिग्रेंट हो जाएँगे और बहुत सारी इमिग्रेंट पॉपुलेशन है जो कि कनाडा की जॉब्स को हथिया रही है। तो कैनेडियन जो लोकल लोग हैं वो उस चीज को अपोज कर रहे होंगे कि भाई हम भी तो, हमारे देश की नौकरी हमें नहीं मिल रही, इसके अलावा बाहर से जो लोग आ रहे हैं वो इसको हथिया के लेकर जा रहे हैं। So they might not be feeling good about that idea and वो एक रेजिस्टेंस लोकल लोगों के बीच में बिल्डअप हो जाती है जो कि वायलेंस का भी फॉर्म ले सकती है, which can also turn violent. ठीक है बच्चों, आई होप ये बात आपको समझ में आई है। So this can also turn violent, ये जो है हिंसक भी हो सकती है। ठीक, another factor that we need to consider is that there may sometimes be a difference between our response to the poor migrants and, and to skilled migrants. We may not always, uh, be as welcoming to the poor migrants who move into our areas as we may be to skilled and affluent workers. These are some of the issues which are being debated in our country today regarding full and equal membership for all citizens of the country. बच्चों अब यहाँ पे एक और चीज की बात हो रही है कि चलो एक तो एमिग्रेंट इमिग्रेंट वाला केस है, बट एक और चीज है कि एक डिफरेंस है पुअर माइग्रेंट्स और स्किल्ड माइग्रेंट्स के बीच में। पुअर माइग्रेंट्स कौन है? जो गरीब माइग्रेंट्स हैं, ठीक है, जो माइग्रेट तो कर रहे हैं लेकिन आप क्या है, आप उनके खिलाफ हो क्योंकि वो गरीब है। लेकिन अगर कोई स्किल्ड वहीं पे इंसान आ जाता है काम करने के लिए तो आप वेलकमिंग हो कि चलो ठीक है ये अच्छा काम कर लेगा, ये सब है वो है, तो वहाँ पे ज्यादा रेजिस्टेंस देखने को नहीं मिलती है। लोग वेलकम करते हैं जो न्यू एरियाज में स्किल्ड एफ्लुएंट वर्कर्स को वेलकम करते हैं कि चलो ये एटलीस्ट हमारे, इनके आने से हमारे जो एरिया है उसकी डेवलपमेंट होगी और उसके ज़्यादा ऑपोजिशन में नहीं होते। बट अगर पुअर लोग वहीं पे आए आपके एरिया में काम करने के लिए तो आप और ज़्यादा रेजिस्ट करने लगते हो। तो ये एक बहुत बड़ा इशू है जिसके ऊपर बहसबाजी की जा रही है regarding full and equal membership. तो बोला जाता है कि नहीं यार, मतलब सब अगर ट्रीट ही कर रहे हो तो सबको बराबर रूप से ट्रीट करो, even if the person is poor और स्किल्ड, सब काम करने ही आए हैं और मेहनत से ही काम करेंगे। सो अपने दिमाग में एक वो वाली चीज़ मत बिल्डअप करो कि गरीब है तो उसको अपोज कर रहे हो, अमीर है स्किल्ड है तो उसको आप वेलकम कर रहे हो। If you have a welcoming attitude it should be towards each and every one, not just towards a particular section of the society. Alright, so this is a thing which is definitely debatable. However, disputes may sometimes arise even in democratic societies. The right to protest is an aspect of the freedom of expression guaranteed to citizens in our constitution, provided protest does not harm the life or property of the other people or the state. If the guiding principle of providing full and equal membership to all citizens is kept in mind, it should be possible to arrive at an acceptable solution to the problems that may arise from time to time in a society. A basic principle of democracy is that such disputes should be settled by negotiation and discussion rather than force. बच्चों बोला जा रहा है डेमोक्रेटिक सोसाइटीज में भी लड़ाई झगड़े और डिस्प्यूट्स हो सकती हैं। राइट टू प्रोटेस्ट तो एक हमारे एक्सप्रेशन, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के अंदर ही आता है और सिटीजन्स जो हैं प्रोटेस्ट भी कर सकते हैं, ठीक है, टिल द टाइम वो प्रोटेस्ट जो है किसी को हार्म ना करे, किसी को नुकसान ना पहुंचाए, चोट ना पहुंचाए, तब तक आप प्रोटेस्ट कर सकते हो in a very non violent manner. Full and equal membership का अगर प्रिंसिपल दिमाग में रखा जाए तो ये पॉसिबल है कि आप एक एक्सेप्टेबल सोल्यूशन पे पहुंच जाओ। लेकिन एक बेसिक प्रिंसिपल डेमोक्रेसी का यही है कि अगर डिस्प्यूट्स आ रहे हैं तो उनको बहस करके, नेगोशिएट करके, शांति से जो है डिस्कशन वगैरह करके सुलझाया जाए रादर देन फोर्स। मारपीट करके नहीं, बल्कि ढंग से प्यार से सॉल्व करके, नेगोशिएट करके, आपस में सुलझा कर उस केस को एमिकेबली सॉल्व किया जाए रादर देन फोर्स। ऑलराइट, तो इसी के साथ बच्चों आज की हमारी क्लास खत्म होती है। हम इसी चैप्टर को कंटिन्यू करेंगे इन द नेक्स्ट क्लास। तब तक के लिए take care and bye bye. Bye guys.